सबसे पहले बात सरकार के साथ किसानों की चौथे राउंड की बातचीत की करेंगे, क्योंकि अब से कुछ ही देर बाद ये बातचीत शुरू होने वाली है। किसान नेता बसों में भरकर विज्ञान भवन के लिए रवाना हो चुके हैं। आपको बता दें, एक दिसंबर को किसानों के साथ करीब पैंतीस प्रतिनिधियों ने सरकार के साथ माथापच्ची की, लेकिन बैठक बेनतीजा रही।
आज किसान अपनी मांगों को सरकार के सामने रखेंगे। बातचीत के लिए केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र तोमर भी घर से निकल चुके हैं, लेकिन सूत्रों से खबर यह भी मिल रही है कि सरकार कृषि कानून वापस नहीं लेगी। और किसान क्या सोच रहे हैं, किसानों के साथ इसी बस में जो विज्ञान भवन की तरफ निकल रही है उसमें हमारे संवाददाता अशोक सिंघल मौजूद हैं। अब अशोक, बताइए अभी क्या खबरें वहां से निकल कर आ रही हैं? रणनीति तो हालांकि कल के दिन में ही तैयार हो गई होगी किसानों की।
देखिए, रणनीति पूरी तैयार है। सर, किसानों ने साफ कर दिया कि जो तीनों बिल हैं, कानून है, उनको वापस करना ही पड़ेगा। और ये बस अभी I S B T बस अड्डा क्रॉस किया और करीब आधे घंटे में विज्ञान भवन पहुंच जाएगी। किसानों से मेरी लगातार बातचीत हो रही है, सभी किसानों का यही कहना है कि हम सरकार को रास्ता निकालना है और आप बड़ी उम्मीद के साथ, पॉजिटिव माइंडसेट के साथ हम लोग जा रहे हैं, लेकिन जो तीन कानून हैं उनको तो वापस करना पड़ेगा हर हालत में, उसके अलावा कोई चारा नहीं है। हम बात करने की कोशिश करते हैं। आप लोग मीटिंग में जो जा रहे हैं, क्या आपको लगता है कुछ रास्ता निकल पाएगा?
देखो, लोकराज के अंदर ये पूरी उम्मीद होती है कि कोई ना कोई रास्ता निकलेगा। इसी उम्मीद के लिए जा रहे हैं, क्योंकि ये मंत्री पदर की तीसरी मीटिंग है। पहले जो मीटिंग हुई पहली तारीख को, उसमें मंत्री साहबान ने ये मांगा है किसान आगुओं से कि आप जो एक एक
बिंदुवार बिंदुवार आप लिखिए, वो आपने रखा है, लेकिन आपको लगता है कि आज कुछ हो पाएगा?
जी,
यही किसानों को की कहना है कि हम उम्मीद से तो जा रहे हैं, लेकिन सरकार को तय करना होगा और सरकार ही रास्ता निकालेगी।
जी ठीक है अशोक, किसानों से एक रिएक्शन लीजिएगा।
हम तो अपनी जो मांगे आंदोलन कर रहे हैं वो आज भी कायम है।
आज गृह मंत्री अमित शाह और पंजाब के मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर की भी मीटिंग हो रही है। किसानों के लिए इस मीटिंग के क्या मायने हैं, वो किस नजर से देख रहे हैं इस मीटिंग को?
बिल्कुल, आज अमरिंदर सिंह अमित शाह के साथ मीटिंग हो रही है, तो आपको लगता है उस मीटिंग से कुछ फर्क पड़ने वाला है?
नहीं, हमें नहीं लगता भी अमरिंदर सिंह की मीटिंग से कोई फर्क पड़ने वाला है। केंद्र सरकार को सोचना पड़ेगा। देश में आंदोलन है जो पूरे देश में फैल चुका है, पिछले छः महीने से आंदोलन कर रहे हैं। पहले पंजाब, हरियाणा, वख वख राज्यों में था आंदोलन, अब दिल्ली में आ गया है। दिल्ली के अलावा पूरी दुनिया के वख वख भागों में, लंदन, वाशिंगटन, न्यूयॉर्क में मुजाहरे हो रहे हैं। पूरे देश का किसान, मजदूर और वख वख जैसे ट्रांसपोर्टर है, व्यापारी है, आड़तिया वर्ग है, सभी लोग आंदोलन की हिमायत कर रहे हैं और आंदोलन फैल रहा है।
ठीक है, लौटेंगे आपके पास अशोक। हिमांशु मिश्रा हमारे संवाददाता बने हुए हैं हमारे साथ अमित शाह के घर के बाहर से। हिमांशु, जो बैठक तय की गई थी, समय सुबह साढ़े नौ बजे दस बजे का था, वो लगातार डिले क्यों होती जा रही है, क्या वजह है?
देखिए, डिले इसलिए हो रहा है क्योंकि कैप्टन अमरिंदर सिंह जो है वो अभी तक दिल्ली पहुंचे नहीं है। जैसे ही वो दिल्ली पहुंचेंगे सीधा वो एयरपोर्ट से जो है गृह मंत्री अमित शाह के घर पर आएंगे और ये बैठक होगी। किसानों से संबंधित जो तीनों बिलों को कानून का रूप दिया गया था संसद से बनाकर, उसको लेकर बैठक होगी। और जरूर इस बैठक के अंदर ये गृह मंत्री ये चाहेंगे कि पंजाब के जो मुख्यमंत्री है कैप्टन अमरिंदर सिंह, वो किसान संगठनों से अपील करें कि इस आंदोलन को खत्म किया जाए। किसानों की बातों को सरकार सुनने के लिए तैयार है, उनकी शिकायतों को दूर करना चाहती है। अगर किसी बात को शंका और उनके अंदर किसी तरीके का भ्रम है उसको भी दूर करेगी। और किसानों से लगातार ये चौथे राउंड की बातचीत जो है आज होने जा रही है।
नमस्कार, मैं हूं अंजना ओम कश्यप। हमें उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। लेटेस्ट खबरों के लिए यूं ही देखते रहिए Aaj Tak, और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।